सी एम उड़नदस्ता फ्लाइंग रेवाड़ी ने राशन डिपुओं पर मारे छापे और पकड़े भारी घपले। सूचना के आधार पर उप निरीक्षक सत्येंद्र कुमार मुख्यमंत्री उड़नदस्ता रेवाड़ी व उप निरीक्षक तारीफ खाद्य एवं आपूर्ति विभाग नूंह की संयुक्त टीम द्वारा कुल छह राशन डिपो चेक किए गए। इनमें से तारीफ डिपो होल्डर निवासी गाँव गुलालता अटैच खोटा पट्टी, रसूलपुर थाना पुन्हाना जिला नूंह के डिपो को चेक किया गया, जिसके डिपो को चेक करने पर पी ओ एस मशीन के अनुसार पाँच सौ छियानवे क्विंटल इकतीस किलोग्राम गेहूँ व ग्यारह क्विंटल अट्ठाईस किलोग्राम चीनी, उनतालीस क्विंटल इक्यानवे किलोग्राम बाजरा, ग्यारह क्विंटल तैंतालीस किलोग्राम नमक कम मिला। जो निरीक्षक खाद्य आपूर्ति विभाग नूंह द्वारा उक्त डिपो संचालक के विरुद्ध शिकायत अभियोग अंकित करने हेतु प्रबंधक थाना पुन्हाना को दी गई है, जिस पर स्थानीय पुलिस द्वारा अभियोग अंकित किया गया है। संयुक्त टीम द्वारा अन्य डिपो होल्डरों Taufiq Ahmad depot holder, Noor Mohammad depot holder, Haseen depot holder गाँव सिंगार जिला नूंह के डिपो का निरीक्षण किया गया, जो उपरोक्त सभी डिपो में पी ओ एस मशीन के मुताबिक स्टॉक ठीक पाया गया। इसके उपरांत साबिर डिपो होल्डर निवासी गाँव मंधिया की थाना बिछोर जिला नूंह के डिपो को चेक किया गया, जिसका संचालक साबिर पुत्र अयूब निवासी गाँव मंधिया की थाना बिछोर जिला नूंह है, जिसके डिपो को चेक करने पर पी ओ एस मशीन के अनुसार छह क्विंटल पचास किलोग्राम गेहूँ व सत्रह किलोग्राम चीनी कम मिली, जो निरीक्षक खाद्य आपूर्ति विभाग नूंह द्वारा उक्त डिपो संचालक के विरुद्ध शिकायत पर थाना बिछोर में अभियोग अंकित किया गया है।
कल दिनांक 14 सितंबर 2022 को सीएम फ्लाइंग रेवाड़ी की टीम ने नूंह डिस्ट्रिक्ट में छः गाँवों में राशन डिपो चेक किए, जिसमें गुलालता और मडिया की दो गाँवों में भारी अनियमितता पाई गई, जो आजकल क्योंकि मशीन से चेक हो जाता है कि कितना डिपो में राशन होना चाहिए और कितना कम है या ज़्यादा है। और तो दोनों गाँवों के जो राशन डिपो होल्डर हैं उनके खिलाफ कल ही एफआईआर बिछोर थाने में और पुन्हाना में अलग अलग नूंह में दर्ज कर दी गई थी। और इसमें क्योंकि फूड एंड सप्लाई की टीम भी साथ थी, उन्हीं की तरफ से एफआईआर होती है। चार डिपो और भी चेक किए गए जिनमें ठीक पाया गया राशन, वो सब ठीक पाए गए, तो उनमें कोई कार्रवाई नहीं हुई। एक आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि गत छः महीने में रेवाड़ी की जो क्राइम, जो हमारी सीएम फ्लाइंग की टीम है, उनकी तरफ से बारह और फरीदाबाद सीएम फ्लाइंग की तरफ से आठ अलग अलग मुकदमे राशन डिपो के खिलाफ अब तक टोटल बीस मुकदमे दर्ज किए गए हैं। तो जब जब भी कोई सूचना मिलेगी तो ये कार्रवाई निश्चित रूप से राशन डिपो के खिलाफ की जाएगी।